जब तक हमको ओल्ड पेंशन नहीं मिलेगा तब तक हम लोग चुप बैठने वाले नहीं हैं।
जैसे कि कहा जाता है कि सबको साथ लेने पर ही सबका विकास होना संभव है। ऐसे में हाल ही में अगर Old Pension Scheme की बात की जाए जिसे वापस लागू करने की मांग चल रही है, और ऐसे में मांग की जा रही है कि 2004 से लेकर अब तक सारी नई भर्तियों को Old Pension Scheme में लाया जाए, क्योंकि जहां ये कहा जाता है कि एक कर्मचारी अपनी रिटायरमेंट के बाद के भविष्य को लेकर बहुत ही ज्यादा चिंतित रहता है। ऐसे में रिटायरमेंट के बाद के भविष्य में 60 साल की आयु वाले एक व्यक्ति के लिए गारंटेड पेंशन होना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। ऐसे में Maharashtra में जूनियर कॉलेजेस के Teaching और Non Teaching Staff ने जताया आक्रोश। ऐसे में Mumbai के kjsoumaiya कॉलेज के बाहर हुआ प्रदर्शन। तो आइए ले चलते हैं आपको Teaching और Non Teaching Staff द्वारा किए गए प्रोटेस्ट पर, और साथ ही बात करते हैं टीचर्स और Non Teaching Staff से।
इस मोर्चा में जो एनपीएस के लिए है उसके साथ ही ओपीएस वाले भी है। ओल्ड पेंशन सिस्टम में से मेजॉरिटी ऑफ हम लोग हैं और हमारी यही मांग है कि जो शासन ने हमें अब तक सिक्योर रखा है या सिक्योरिटी है रिटायरमेंट के बाद, वही राइट्स हमारे सब जो यंगस्टर्स हैं, जो नए आने वाले हैं, उन्हें मिलना ही चाहिए।
मेरा नाम आरती सूद है और मैं एस के सोमैया junior college में इंग्लिश डिपार्टमेंट में हूँ और हम सब यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं हमारा ओल्ड पेंशन को रिवाइव करने के लिए।
तो जैसे कि बोला जा रहा है कि भाई एक्सचेकर पे एक 1.1 लाख करोड़ का भार पड़ेगा, तो ऐसे में उसको देख करके आपका क्या कहना है Old Pension Scheme को, जो कि मना की जा रही है एक तरीके से कि इसको नहीं लागू किया जा सकता क्योंकि एक्सपेंसेस बढ़ जाएंगे और Maharashtra की अर्थव्यवस्था पे जो है अनस्टेबिलिटी आ जाएगी।
बट एजुकेशन के जो फंड्स हैं उसको प्लान करके प्रॉपर लाइक कैसे उसको डिस्ट्रीब्यूट करना है वो हमारा काम नहीं है ना, उसको प्लान करना, उसको प्लान करना अथॉरिटीज़ का काम है। अब वो पहले भी होता था, वो अब क्यों नहीं हो पा रहा है? तो अब भी उसको किया जाए ना, प्रॉपरली किया जाए, जुडिशियसली उसको प्लान किया जाए, तो क्यों नहीं ये चीज़ हो सकती? आधे टीचर्स को ये बेनिफिट दिया जा रहा है, आधे टीचर्स को ये बेनिफिट नहीं दिया जा रहा है।
अब टीचर्स की इसके अलावा डिमांड्स क्या हैं?
एक तो, अ, 60 years of, uh, retirement age extend 58 से 10, 20, 30, and at the same time there are many other issues जो कि टीचर्स वैकेंसीज, uh, वैकेंसीज है और टीचर्स को अपॉइंट नहीं किया जा रहा है वहाँ पे, वो वैकेंसीज को फिल किया जाए ताकि students सफ़र ना करें या फिर किसी दूसरे टीचर के ऊपर एक्स्ट्रा लोड नहीं आए। सो ये सारी प्रॉब्लम्स जो है टीचर्स फेस कर रहे हैं, जिसका हमें रेजोल्यूशन चाहिए।
किस तरीके का प्रेशर बनाया जा रहा है? ऑब्वियसली Strike तो हम देख रहे हैं, आगे जाके क्या कंटिन्यूटी रहेगी जो students की पढ़ाई पर भी असर हो सकता है, क्या कहना है उस?
वी डेफिनेटली कंसिडर दैट हम अपने डिसीजन के साथ फर्म हैं कि जो अ, लाइक डिमांड के साथ हम यहाँ खड़े हैं, उसकी सुनवाई हो और उसके ऊपर प्रॉपर एक डिसीजन हमें दिया जाए।
इसके अलावा Maharashtra के और कितने कॉलेजेस आज के दिन पर Strike में हैं?
जितने भी junior colleges हैं, all over degree colleges, all over Maharashtra, all the colleges are participating in, officially participating in this strike. Our demand is that we want old pension to be revived.
और अगर old pension scheme पे आपको रिटर्न कम्युनिकेशन दे दिया जाता है तो क्या आप इस Strike को वापस ले लेंगे सीधा सीधा?
फेक प्रोमिसेस नहीं चाहिए हमें, अभी रेजोल्यूशन चाहिए।
Professor doctor Sandeep Bhalerao, arts and commerce college से हूँ। सर, मैं इकोनॉमिक सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ। सबसे पहले मेरी एक इच्छा है, हम लोग क्यों उतरे आपको बताते तो ऑलरेडी 60 इयर्स हमको चाहिए। दूसरा हमारे को ओल्ड पेंशन सबसे इंपॉर्टेंट है और 10, 20, 30 का चाहिए। लेकिन मेरा एक मैसेज आप फडणवीस सरकार तक पहुंचाओ कि फडणवीस साहब ने ऐसे कौन सी मंत्री के साथ या कौन से इकोनॉमिक्स के साथ डिस्कशन किया है कि जिन्होंने बोला कि हमारे को ये ओल्ड पेंशन देने के बाद डेफिसिट आएगा। उनको पूछिए एक बार, जो कायदे हमको नहीं चाहिए वो हमारे ऊपर क्यों थोपे जाते हैं? हमको चाहिए वो कायदे दे दो ना। जब मंत्री लोगों को 5 साल में पेंशन मिल रहा है, 30 साल तक हम सर्विस करते हैं, हमको वो सुविधा नहीं मिल रही है, तो हमारे ऊपर ऐसे जबरदस्ती क्यों थोपे जा रहे हैं नियम? और हम रिटायर होने के बाद मेडिकल का खर्चा भी नहीं चलेगा, इतना कम पेंशन, पेंशन नहीं, उसको आप क्या बोलो, हेल्प बोलो, 10-5 हजार का वो मिलेगा। तो इतने साल मेहनत करके हमारा क्या फायदा होगा? ये बात आप फडणवीस सरकार तक पहुंचाओ और उनको बताओ, कभी हमारे बारे में भी सोचो, तभी आपका भी भला होगा और हमारा भी भला होगा।
आज का जो ये आंदोलन है, Strike है, ये कैसे आगे मूव करने वाली है अगर जब तक आपको पूरा जो है, अ, कोई सॉल्यूशन नहीं मिलता?
सर, हमारा इंडेफिनिट Strike रहेगा, जब तक हमको ओल्ड पेंशन नहीं मिलेगा तब तक हम लोग चुप बैठने वाले नहीं हैं। आप हमारे ऊपर मौका लगाओ, ताड़ा लगाओ, हमको जेल में डालो, हमारे बीबी बच्चों के जेल में डालो, फिर भी हम लोग पीछे हटने वाले नहीं हैं। हमको हमारा फ्यूचर, हमारे बच्चों का फ्यूचर खराब नहीं करना चाहिए। जब तक आप डिक्लेयर नहीं करते हो कि हमको पुरानी पेंशन मिली है, तब तक हम लोग हटेंगे नहीं।
Non Teaching Staff काफ़ी टाइम से लगा हुआ है टाइम बाउंड प्रमोशंस को लेकर और ये जो पे कमीशन, सेवन्थ पे कमीशन के कुछ, अ, रूल्स को लेकर अपने वेतन से जुड़े। और पिछले दिनों जो है देवेंद्र फडणवीस से भी, अ, यूनियन के जो हेड है उनकी मुलाकात हुई थी, उसके बाद कहाँ अटक गया और आज टीचर्स और Non Teaching Staff मिलकर के एनपीएस को हटाने के लिए और ओपीएस को लाने के लिए गुहार लगा रहा है, तो उसमें क्या कहना है?
जो एनपीएस जो योजना लाई गई है वो केंद्र सरकार के अंडर में आती है सर। जो कुछ परसेंटेज Non Teaching के, अ, तरफ से सैलरी में से जाता है और कुछ परसेंटेज सेंट्रल गवर्नमेंट के हिसाब से उधर जमा हो जाएगी। तो अभी जो पेंशन योजना है वो 2005 के पहले लोगों को है और उसके बाद के जो कर्मचारी है उनके लिए नहीं है। एक तो 2005 के बाद के लोगों के लिए पेंशन नहीं है और दूसरी बात यह है कि जूनियर हो या नवी, इन लोगों के बच्चे लोगों को तो कोई भी सेक्टर में अच्छे, अच्छी जगह पे गवर्नमेंट सर्विस मिलने वाली नहीं है। और आगे जो है बुढ़ापे की लाठी काठी जो कि कुछ बोली जाती है, उसके लिए ये जो सरकारें हैं इन्होंने किसी भी कर्मचारी या जनता के बारे में सोच के, आगे की बात सोच के कुछ भी कारोबार करने का सोचा नहीं है। अगर हमारे ऊपर मेस्मा लगाया जाए तो हम मरने के लिए भी तैयार है और हमारी फैमिली हम रास्ते पे उतारेंगे। और मेस्मा क्या, तुम कुछ भी लगाओ, जेल भरो करो या कुछ भी करो, हम लोग उसके लिए जी जान से तैयार है।
Old pension scheme के अलावा आपकी डिमांडें क्या-क्या थी?
12 बरस का सिलेक्शन ग्रेड देने के बाद में सुधारित आश्वासित प्रगति योजना करके 24 बरस की एक ग्रेड है, वो हमारी जो जीआर है वो उसमें एक ऐसा प्रावधान है कि जो लोग 10वीं के नीचे, 9वीं के नीचे पड़े हैं Non Teaching में, लैब में काम करने वाले हम, हमारे लोग जो चूहे उठाते हैं, मच्छी उठाते हैं, और ऐसे लोगों को भविष्य में रिटायर होने तक कुछ भी सुविधा मिलेगी नहीं। इसके लिए एक प्रावधान किया गया है कि 12 बरस के बाद में उनको एक सिलेक्शन ग्रेड मिलेगी और उसके बाद 24 बरस के बाद में एक सुधारित आश्वासित प्रगति योजना, उसमें थोड़ा सुधार किया गया। तो आज तक इतनी भी सरकारें हो गई, ये जो जीआर रद्द किया गया है, तो जो जो सरकारें बैठी है वो सरकार की जिम्मेदारी है कि पहला अपने कर्मचारी के ऊपर ध्यान देना चाहिए और जो भी मिला हुआ है उसको भी छीन रहे हैं और, और जो मिलना चाहिए वो भी नहीं दे रहे हैं, तो हम लोग और क्या करेंगे।